प्रिय विद्यार्थियों, आज हम राजस्थान बोर्ड के मैथमेटिक्स class 10th के चैप्टर 18 के बारे में पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है प्रायिकता, Probability. प्रयास ये करूँगा कि हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों को समझा सकूँ। सबसे पहले अपने को पता होना चाहिए कि प्रायिकता होती क्या है। What is the meaning of probability? Probability means numerical representation of possibilities of event is called probability. मतलब किसी भी घटना के घटित होने की संभावना को संख्यात्मक रूप में व्यक्त करना प्रायिकता कहलाता है। That means Probability में क्या करना है अपने को पता होना चाहिए कि जैसे हमने कोई संभावना बताई, आज बारिश हो सकती है, ये एक संभावना है। अगर हमने कह दिया कि आज 50% चांस है कि बारिश होगी, 50% मतलब 50/100 यानी कि 1/2, मतलब आधे चांस हैं, 1/2 चांस हैं कि बारिश होगी। इससे हम लोग कहते हैं प्रायिकता। संभावना थी आज बारिश हो सकती है, 50% चांस हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि ये प्रायिकता में बदल गए। अब इसका जो संकेत होता है सिंबलिक फॉर्म, उससे हम लोग दो तरह से लिख सकते हैं। पी ई अगर ऐसा लिखते हैं तो इसे बोलते हैं probability of event E, probability of event E to be happen, मतलब घटना ई के घटित होने की प्रायिकता, घटित होने की प्रायिकता, probability of event E to be happen, होने की Probability. अगर इसमें बार लगा दिया जाए यहाँ पर तो इसे बोलेंगे probability of event not to be happen.
मतलब ये कि घटना ई के घटित नहीं होने की प्रायिकता। पी ई लिखा है तो वो घटना ई के घटित होने की प्रायिकता हो गई, पी ई बार लिखा है तो घटना ई के घटित नहीं होने की प्रायिकता होगी। अगर ई की जगह ए लिखा हुआ है तो उस घटना का नाम ए हो जाएगा, कुछ भी हो सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर हमें ध्यान रखना है Probability यानी कि प्रायिकता से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ बातें हैं जो अपने को ध्यान रखनी है अच्छे से, जिसमें सबसे पहला पॉइंट है probability never be negative. Probability never be negative. किसी भी घटना के घटित होने की प्रायिकता कभी भी ऋणात्मक नहीं होगी, मतलब माइनस में नहीं होगी। भिन्न में हो सकती है, फ्रैक्शंस में हो सकती है, परसेंट में हो सकती है, और माइनस में कभी भी नहीं होगी। दूसरी बात अपने को ध्यान रखनी है, प्रायिकता जो है कभी भी एक से ज्यादा नहीं होगी। मतलब कहने का मतलब यह है कि कभी भी किसी भी घटना के घटित होने की प्रायिकता एक से ज्यादा नहीं होगी, जीरो से कम नहीं होगी। सबसे कम शून्य हो सकती है, सबसे अधिक एक हो सकती है। Probability always lying between zero to one. अधिकतम प्रायिकता एक होगी, न्यूनतम शून्य होगी। फिर हमें ध्यान रखना है, अगर किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता का मान जीरो आता हो, शून्य आता हो, if the probability of any event is equals to zero then it is called impossible event. उस समय इसे असंभव घटना कहा जाएगा क्योंकि उसकी प्रायिकता शून्य होगी। फिर यदि किसी भी घटना के घटित होने की प्रायिकता का मान एक हो, that means the value of probability of event E equals to one, that means highest value of probability, इसे हम लोग कहेंगे श्योर और फिक्स्ड या फिर सर्टेन इवेंट। हिंदी में इसे कहेंगे निश्चित घटना। निश्चित घटना, किसी भी घटना के घटित होने की प्रायिकता का मान यदि एक होता है तो उसे हम लोग निश्चित घटना कहेंगे। हंड्रेड परसेंट चांस होंगे कि वो घटित होगी। फिर नेक्स्ट देखिए, अगर कोई प्रायिकता के लिए एक एक्सपेरिमेंट हो रहा है, उसमें सभी प्रारंभिक प्रायिकताओं का योग, the probabilities of all elementary events of an experiment is always one.
मतलब कि जैसे एक डाइस है, मतलब पासा है, उसको उछाला है, तो एक आने की उसमें प्रायिकता जो है वो वन अपॉन सिक्स है। ऐसे ही टू आने की Probability भी वन अपॉन सिक्स ही है, क्योंकि टू वहाँ पर वन टाइम ही होता है। ऐसे ही थ्री आने की Probability वन अपॉन सिक्स, ऐसे सबको ऐड करेंगे तो क्या आएगा, वन, किसी भी एक एक्सपेरिमेंट के लिए। फिर इसमें कुछ बातों का और ध्यान रखना है कि जो Probability है उसके लिए, उसको अगर फाइंड करना हो तो उसके लिए एक्चुअली क्या फॉर्मूला हमें यूज करना चाहिए। तो उसके अंदर हम लोग लिखेंगे favourable outcomes, favourable outcomes of event E to be happen होने की Probability है तो, और नॉट टू बी हैपन नहीं होने की Probability है तो, upon total number of outcomes. Simple formula use करेंगे किसी भी Probability को फाइंड करने के लिए। हिंदी मीडियम में यदि किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता ज्ञात करनी है तो उसके अंदर हम लोग लिखेंगे अनुकूल स्थितियाँ बटा कुल स्थितियाँ। अनुकूल स्थितियाँ मतलब फेवरेबल आउटकम्स बटा टोटल आउटकम्स मतलब कुल स्थितियाँ। फिर ये फॉर्मूला ध्यान रखना है और एक और चीज स्पेशली ध्यान रखनी है, किसी भी घटना के घटित होने की प्रायिकता और उस घटना के घटित नहीं होने की प्रायिकता का योग सदैव एक होता है। The sum of probability of event E to be happen and probability of event E not to be happen is always one. किसी भी घटना के घटित होने की प्रायिकता का योग, घटित नहीं होने की प्रायिकता के साथ योग अगर ज्ञात करेंगे तो हमेशा एक प्राप्त होगा। और इसके अंदर जो भी जरूरी स्टेटमेंट्स होंगे वो हम लोग बीच-बीच में देखते रहेंगे। फिर इसके अंदर देखिए मुख्य रूप से हमें कुछ बातों का और ध्यान रखना है, जिसमें टोटल आउटकम्स कैसे कैलकुलेट करते हैं। टोटल आउटकम्स का मतलब हुआ कि कुल स्थितियाँ कैसे ज्ञात करेंगे। तो जैसे सबसे पहले लेते हैं हम लोग कॉइन, ठीक है, किसी भी एक सिक्के के लिए एक सिक्के पर टू फेस होते हैं, तो उसके अंदर टोटल आउटकम्स यानी कि कुल स्थितियाँ ज्ञात करते हैं दो की घात एन, मतलब two raise to the power n. अब इस, इसमें हम लोग इसको समझने का प्रयास करते हैं कि इधर हम लोग लिख लेते हैं नंबर ऑफ कॉइन्स यानी कि सिक्कों की संख्या, या फिर नंबर ऑफ टॉस कि कितनी बार उसे टॉस किया गया है वो, और इधर लिखेंगे टोटल आउटकम्स। अगर सिक्कों की संख्या एक है तो दो की घात एक मतलब two raise to the power one equals to two.
अगर सिक्कों की संख्या दो है, two raise to the power two, तो उसमें लिखेंगे हम लोग फोर। अगर सिक्कों की संख्या तीन है तो उसको लिखेंगे हम लोग आठ, दो की घात तीन, two raise to the power three, two multiply two multiply two equals to eight. अब इसमें क्या होता है, एक होता है हेड और एक होता है टेल। हिंदी मीडियम में इसको हेड को बोलते हैं चित और इसको बोलते हैं पट, चित और पट, हेड एंड टेल। जब टू कॉइन्स होंगे तो उसमें हम लोग क्या लिखेंगे, दोनों पर हेड आ सकता है, दोनों पर टेल आ सकता है। पहले पे हेड दूसरे पर टेल, पहले पे टेल दूसरे पर हेड, ये चार आउटकम्स हो जाएँगे। इसी तरह से अगर तीन कॉइन्स होते हैं तो पहले पे हेड, दूसरे पे हेड, तीसरे पे हेड, ऐसा हो सकता है। तीनों पे टेल हो सकता है, पहले पे हेड आए बाकी दोनों पे टेल आ जाएँ, दूसरे पर हेड आए बाकी दोनों पर टेल आ जाएँ, तीसरे पर हेड आए बाकी के दोनों पर टेल आ जाएँ। सिमिलरली इसमें भी पहले पर टेल बाकी दोनों पर हेड आ जाएँ, दूसरे पर टेल बाकी दोनों पर हेड आ जाएँ, ऐसे ही तीसरे पर टेल आ जाएँ बाकी दोनों पर हेड आ जाएँ। तो इसे हम लोग कहते हैं एट आउटकम्स सिक्के के लिए। ठीक इसी प्रकार से हम लोग एक इसमें ध्यान रखना है कि एक सिक्के को दो बार उछालना या फिर दो सिक्कों को एक साथ उछालना एक ही प्रकार की घटना होती है। इसे हम लोग समप्रायिक घटना भी कह सकते हैं। समप्रायिक घटनाओं का मतलब होता है ऐसी घटनाएँ जिनकी प्रायिकता समान हो, इक्वली लाइकली इवेंट्स। अब जैसे कॉइन के लिए लिया है वैसे ही हम लोग डाइस के लिए भी कर सकते हैं। डाइस का मतलब पासा। इसके लिए जब कैलकुलेट करेंगे तो उसके अंदर हम लोगों को ध्यान रखना है कि जो टोटल आउटकम्स होता है वो कैसे निकाले जाते हैं। Six raise to the power N. Six raise to the power N का मतलब इसके अंदर सिक्स होते हैं फेसेज, इसलिए इसमें six raise to the power N. इधर भी हम लोग ऐसे लिखेंगे नंबर ऑफ डाइस या फिर नंबर ऑफ थ्रोज, कि उस पासे को कितनी बार फेंका गया। और इधर लिखेंगे हम लोग टोटल आउटकम्स। अगर हम लोग एक पासा यूज करते हैं, एक डाइस यूज करते हैं, तो six raise to the power one का मतलब सिक्स। कौन कौन से होंगे, one two three four five and six. अब अगर मान लो हमने डाइस दो यूज किए हैं या एक डाइस को दो बार उछाला है तो उसको हम लोग लिखेंगे thirty six, six raise to the power two, that means thirty six. तो कैसे पेयर बनेंगे वो हम नेक्स्ट टाइम देखेंगे। और अगर पासे तीन होते हैं या फिर एक पासे को तीन बार उछाला जाता है तो उसमें हो जाएगा टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन। फिर इसके बाद में हम लोग समझेंगे प्लेइंग कार्ड्स। प्लेइंग कार्ड्स जिसे हम लोग ताश के पत्ते भी बोल सकते हैं, ताश के पत्ते। अब इसमें क्या होगा, सबसे पहले अपने को ध्यान होना चाहिए कि टोटल कार्ड्स इसके अंदर कितने होते हैं। 52, क्योंकि इसके अंदर फोर ग्रुप्स होते हैं, चार ग्रुप होते हैं और टोटल कार्ड्स इसके अंदर 52 होंगे। अब चार ग्रुप्स में अलग-अलग नाम हैं। पहला ग्रुप है स्पेड्स, जिसको हिंदी में कहते हैं हुकुम, काला पान जिसे हम जनरल लैंग्वेज में बोलते हैं हुकुम, जिसके अंदर हुकुम के तेरह पत्ते होते हैं, थर्टीन। सिमिलरली हुकुम के जैसे एक और होता है क्लब्स, इसको जनरल भाषा में चिड़ी कहते हैं, इसके भी थर्टीन पत्ते होते हैं, थर्टीन कार्ड्स होंगे। ऐसे ही एक होता है हार्ट्स, जिसे सामान्य भाषा में लाल पान या फिर पान कहते हैं, थर्टीन। इसी तरह से डायमंड्स, जिसे हिंदी मीडियम या फिर सामान्य भाषा में ईंट कहते हैं, वो हो जाएंगे थर्टीन। अब इसमें ध्यान रखना है कि ब्लैक कलर्ड कार्ड्स होते हैं और रेड कलर्ड कार्ड्स होते हैं, काले रंग के पत्ते और लाल रंग के पत्ते। ब्लैक कलर्ड कार्ड्स ये दोनों मिला के होते हैं ट्वेंटी सिक्स, क्योंकि स्पेड्स और क्लब्स दोनों ब्लैक कलर के होते हैं। Similarly red coloured card, red coloured cards जो होते हैं ये भी होते हैं ट्वेंटी सिक्स, हार्ट्स और डायमंड्स मिला के। फिर इसके अंदर कुछ होता है स्पेशली एस। एस का मतलब होता है इक्का। इक्का कितने होते हैं? चार होते हैं, टोटली फोर होते हैं, प्रत्येक ग्रुप में एक एक होते हैं, ठीक है, each in one group. One ace in spade, one ace in clubs, one ace in hearts, one ace in diamonds. फिर एस के बाद में किंग। किंग मतलब बादशाह। किंग्स होते हैं टोटली फोर, प्रत्येक ग्रुप में एक एक। इसी तरह से किंग है तो क्वीन यानी कि बादशाह के लिए बेगम भी उतनी ही होनी चाहिए, चार ही होंगी। और इसी तरह से इनके लिए जैक यानी कि गुलाम, ये भी इनके लिए प्रत्येक ग्रुप में एक एक होते हैं। फिर इनके बाद में न्यूमेरिकल कार्ड्स होते हैं, मतलब नंबर्स वाले पत्ते होते हैं जो दस से लेके दो तक होते हैं, दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and ten. अब इसमें जो स्पेशली ध्यान रखना है, ये जो बादशाह, बेगम और गुलाम होते हैं, किंग, क्वीन और जैक, इनके ऊपर फेस बना हुआ रहता है, इसलिए इन्हें कहते हैं face cards. Totally face cards तस्वीर वाले पत्ते टोटल मिला के ट्वेल्व होते हैं। तस्वीर वाले पत्ते कितने होंगे? बारह होंगे। ये कार्ड से रिलेटेड है। फिर कुछ टाइम से रिलेटेड दो तीन चीजें हैं, वो ध्यान रखनी है कि one leap year, one leap year में 366 डेज होते हैं और वन नॉन लीप ईयर, जो वन नॉन लीप ईयर होता है तो उसमें 365 डेज होते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे। Thanks for watching.